तो अब आपन को आईज ऑर नोस बनाना है तो अपन नोस से स्टार्ट करते हैं ठीक है नोस का बेस बनाएंगे फिर उपर वाले कर्भ आएंगे तो नोस का बेस देखो कहां से है पेले अजन तेख लो इसकी यह रहा उसका कर्भ नोस का बेस और नॉस्ट्रिल का जो लेवल है इसमें सेम है ठीक है तो कितने सेंटीमीटर नीचे है कौनसे पॉइंट से 5,7.5,7 इस पॉइंट से किता नीचे है इस पॉइंट से है 1 सेंटीमीटर नीचे ठीक है मैंने 1 सेंटीमीटर नीचे से मार्क किया अब 1 सेंटीमीटर सिर्वाइन आपको यह से प्परों पीछे पकड़ों और एक लाइन चीछ दो इस लाइन पर मतलब बेस अब यह कित्ते पर कट कर रहा है इसको यह भी वन सेंटीमीटर तो यहां से वन सेंटीमीर राया और यहां से कुत दार राइट है यह यह वा वन 1.3 cm ठीक है तो 1.3 मैंने यहां मार्क करा तो मैं जो लाइन पर मार्किंग्स चाहिए थी वो तो मिल गई लेकिन अभी भी काफी नहीं है मार्किंग्स क्योंकि यह कर रहे कहां तक जा रहे तुम चाहो तें ऐसे लंबा सा कर ला सकते हो तो यह कर यह है ठीक है यह और इतना डि होगा तो इसके लिए क्या होगा यहां से लेके पॉइंट सेवन है ठीक है तो मैंने यहां पॉइंट सेवन ऐसे मार्क कर दिया सेम चीज़ यहां पर होगी यह पॉइंट फाइव है तो मैंने यहां पर पॉइंट फाइव मार्क कर दिया ठीक है मुझे थोड़े पॉइंट मिल रहा है तो अपने को पॉइंट्स तो मिल गए लेकिन अब कित्ता करना तो यह देखो यहां पर कर वा रहा है ठीक है कर वैसे ऊपर आया यह कर्व को इसकी उपर ही रखना है यह कर्व लेफ्ट भग रहा और तुमारा यह यूशेप का कर्व राइट भग रहा है जैसे यह है उपर की तरफ जाता हुआ इत्ता अब एक बार यह और देख लो कि यह जो नॉस्टिल का जो कर वह यह इस लाइन से कित्ता नीचे यह आ इसका कितना हो गया यह पॉइंट टू गया सपास तो यह क्या किया मैंने मेरा यह यहां गया और यहां से ऐसे कर्व हो गया मेरा यह यहां गया उपर की तरफ ठीक है और यहां से ऐसे कर्व हो गया और यह नॉस्टिल जो रहती है यह बनाई मैंने कर्व करके नॉस्टिल र देखो अभी आराम आराम से बनाना क्योंकि अब कुछ गलती हुई ताकि आराम से एस कर सको बाद में फिर यहां से कर्व करते हुए लाएंगे अपन थोड़ा बीस फ्लाइट रखा यह उपर की तरफ आएगा यहां कर्व हुआ और यहां इस पॉइंट से निकलेगा थोड़ से अपनी नोस बन जाती अब एक चीज खो करने है हलका सा यहां पर यहां से नीचे की तरफ करना इस तरीके से नूस का बेस बन जाता है इतना बना लो अब तो आइब्रोज स्टार्ट करनी है वपन को कहा से आ रही है पहले तो यह पॉइंट थोड़ा सिक्स कोमा वाइव इधर से निकल लही है इसके थोड़े आगे से थोड़ा उपर उठ रही है और यहां से निकल लिए यह पॉइंट किता ऊपर है यह पॉइंट है 3 cm और dough सोकिछ निकल रहती है यहांशिश्च कि यहां के एंड हो रही यह यह है 8. 4 cm ऊके तो यह मैंने .4 cm जो से मार्किया फिर मैंने यह देखा कि किते उपर से निकल नहीं यह है और पॉइंट के किताओ ऊपर से निंचलती है यहाँ पर दो तो मैंने मार्क किया यहां one point two यहां पे कितना राइट है यह आया point seven तो यह मैंने मार्क कर दिया point seven थीख अभी लिघ सेविए पाइंट इारा गया अगे है यह पाइंट इंस जा थीवारे मार्क नोख लोग बना यहां पर क्या करू दीरे थीछे तुम्हें बाता है फ्लो यह आएगा ठीक है तुमने ऐसे धीरे धीरे पैंसल पीछे पकड़ना इसे बाहर की तरफ जाते हुए बाल बना थोड़े बिखड़ते हुए ठीक है अब इसे बना के चलो यह इसमें ऐसे बाल अलग से ड्रॉन ही करो इसे कर्व बना एक ठीक है यह बन गए यहां से एकटब नीचे आगये तो इतना फिर यहां से सीथरे सीथे जारह जा रहे जारहा जारह है ठीक है पीछे ऑ ट्रॉण bize यहां से गभण से लिषर क्रों हो गया और नीचे आगया ठीक है इसको क्यार करना चाहिए अपन को इस तरहीके से धीरे तो यहां से बहुत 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 लेकर यहां एसे जोड़ दो बहुत लाइटली ड्रॉ करना है थीक है जिसने डार्क ड्रॉ किया उसका फिर गड़ बड़ हो जाएगा बाद में शेडिंग के बावजूद भी दिखेगा तुम्हें सेम चीज अपन राइट आइबरो पे करते लाइट आइबरो देख सकते हो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में थोड़ा सा गया थे तरफ तुम्हें क्या करना ऐसे धीर नीचे की तरफ आगये तो यहां से थोड़ा उठेगा और वापस इधर पे आके ऐसे नीचे की तरफ आ और पॉंक्ज सेंटिमीटर नीचे है, तो वन सेंटिमीटर right है इस लाइन के, ओ सोरी, मैंने गलत पॉंक्त लिया, गलत पॉंक्त लिया, ये, ये नीचे की तरफ आया, थोड़ा उठाए यहां से, और वापस यहां नीचे चला गया, अब कित्ता आगे है इस पॉइंट से राफ वन सेंटीमीटर राइट है और इस पॉइंट से पॉइंट सेंटीमीटर नीचे है तो यह अपना स्टार्टिंग पॉइंट होता है तो यहां पर आके अपने रोग दिया अब बाखी के points निकालना आसान है कि यह जो लिए से कितना लिए हो गया वन पोइंट से अधमति नीचे लाइगा यहां पे आएगा इवाला कितना नीचन नीचे से 15 से मिटर इसले कि लेवाल और कि prawन पऊंटा। दीरे हलके हलके बाल बहार की तरफ निकालओ ऐसे उपर की तरफ ले जाते हुए ठीक है यहाँ इस Check करते जाओ पीछे की तरफ ऐसे मुड रहे है ना ये इसे यहां से करे करो त'Tीक है राइट की तरफ ले वह इस इसमें भी 0.4 cm है यहां पर यह तो यहां से एक पीछे से बहुत लाइटली इस तरीके से आएगा कर और यहां के ऐसे जॉइन हो जाएगा इस तरीके से अपना जो फेस का शेप ना आईब्रोस और नोस का जो शेप आता है नोस टेम का वह बहुत अच्छे तरीके से बन जाता है ठीक है इतना बना लो तो आई-स बनाते हैं तो देखो आई में दो तरीके होते हैं बनाने के ये दिखे रहा है इसकी पाइस में फटा अरिलियल हृं ब्लैक लियर देख सकते हो तो यह तो अंदर वाले के जर्मेंट लो उसका ब Volle की लो उसके अंदर उलो अब लेता है तो कि टेप कहां से चालू हो रही है अपनी ऐसके पॉइंट फाइज सेंट्यमेटर ऑप उपर ओके पर यह जो एंटक है कि यह ए कीटा है यह है पॉइट फो सेंटीमीटर और जो कवर वारा बो लिटरली जास ओनलाइन पर है तो और यह उपर वाले जो कर वाते्व हैं यह पॉइंट 9 सेंटी मीटर यह भी है पॉइंट 9 सेंटी मीटर तो पॉइंट 9 अब दखा दूम नाइट हो दूम थे होज्युत भी थे अपने पॉइंट लगा लिए पॉइंट लगाने बहुत आसान काम होगी आप तुम लोगों को एक चीज़ หवर रहती है मैक्सिमम पोंट आयका देख सकते हैं यहां पे यह पॉंट 9 संटीमीटर वन सेंटीमीटर की नायं के सेंटीमीटर सबसे हाये स्थ 20 पॉंट है यहां पर कई आई मैक्सिमम यहां आएगी और फिर नीचे की तरफ चले जाएगी तो जो अपन कर रहता है पहले तो सिंपल सा एक करव आएगा जो सारे पॉइंट को जोएंग करेगा ऐसे आया और अभी नीचे की तरफ जाना स्टार्ट हुआ नीचे की तरफ गया तो एक बार ध्यानकना इसे थोड़ा एसे कर्व फॉर्म में एंड करना इसे ऊपर की तरफ कर्व करते हुए ऐसा नीचे लाकर छोड़ दिया उसे एक अपवर्ड फेसिंग कर्व की तरफ एंड करना अभी यहां पर आये ओके एसे कर्व किया ठीक है टिप बन गई अपनी इसे धीर इसे पर चिपकाया अपने यह लाइन ठीक है थोड़े इस लाइन के साथ चला और दो कर्व हैं यह मैं पहले अंदर वाला कर्व लिया हूं नीचे से तो यहां पर आके रुख जाएगा इसके नीचे एक और करव आएगा ठीक है धीरे से इस लाइन के थोड़े नीचे वह अबर वाली लेयर बनाता हूं मैं स्टार्टिंग में पतली होगी एंड में जाते आते मोटी हो जाएगी यह ठीक है इस तरीके से और यह उपर देखो यह बहुत पेशेंस का काम है इसमें आराम से बनानो यह हलका सा एक कर जो नीचे आता है आखों के यह कर जो ऊपर की तरफ है अपने आखों के फिर आईबॉल आ जाती है अपनी आईरेस अपनी आयर्यिस कर बणाने से इक सरकिल बना के अच्छेशन तर यहां पेश साय और यहां से कर्व हो गया यह। ठीक है इतना हिस्सा अराम आराम से बनाना और यह वाला हिस्था होता है अपने प्यू पिट सब्सक्री सब्सक्राइं अपनने एंच्प्षायस बनाना अब थोड़े साही लग रही तो यह अपनी राइट आइफ बन जाती है ठीक है इसे थोड़ा पीछे की तरफ यह से नीचे करते हुए यह आइलेश अभी नहीं बनाने की जरूरत आइलेश अपने जब शेड करेंगे यह फिर ग्राफ कर लेंगे उसके बाद बनाना आइलेश लाइट है यह डार्क है तो उसके वैसे आगे के से और डार्क लग रहे तो आई जिफरेंट जरूर रही है लेकिन है सेम ओके तो अपन स्टार्टिंग पॉइंट का आया यह आया पॉइंट नाइन सेंटिमीटर यहां पर और इस पॉइंट से कितना नीचे यह पॉइंट सेंटिमीटर नीचे इस पॉइंट से 1.4 सेंटिमीटर नीचे फिर थोड़ा उपर कर देता हूं मैं फिर एंड पॉइंट असल में यह रहा इस से थोड़ा नीचे यह आएगा तो यह कहां पर है यह है 1.8 सेंटिमीटर तो यह आया 1.8 सेंटिमीटर यहां पर गलत जगा ले करने थे अपने आपने अब नीचे वाले के के मेजरमेंट ऐसे बहुत कुछ खास नहीं है थिक कैशना कि किते राइट में थे 0.5 cm राइट में हैं है तो यह रहता है ऋपर वालो जो कर वै उसको और देख लो कि किते मेजरमेंट है उसके वन सेंटिमेटर यहां से है ऌप ग्रफ, यहां से है, वान सेटीमीटर यहां पे है, वन पॉंट फाइव, यहां पे है, ठीक है, शरुट इस तरीके से, तो अब ज़रा शेप दे, भी मिज़िए ती, अपने शेप, तो शेप के लिए क्लिए क्या करो, आगे से स्टार्ट ही, अपने यहां से, करवाना स्टार्ट होगा मैक्सिमम यहां तक जाएगा जैसे कि अपन को पता है और यहां से करव के साथ नीचे आए जाए जैसे इसमें उपर की तरफ गया था करव हलका सा करव यहां पे बनाना ठीक है उपर वाला करव एक स्मूध बनना चाहिए यह से नहीं हाथ कप पा रह आपन को जैसे एक आउटलाइन बनाई थी ना जो ब्लैक वाली वो आपन दुबारा बनाएंगे यहां पर यह बना इसको ले जाके इस पर जोइन कर देंगे इसे यहां पर अपनी टिप अलग कर दी है अपने इसमें देखो राइट साइड वाले मैं से नीचे का कर बहुत नीज़ था लेकिन इसमें है क्योंकि यह लाइट है यह डार्क है तो अपन को नीचे का जो कर अंदर की तरफ बनाना इस बार ठीक है अपन को यह कर थोड़ा डार्क बनाना पड़ेगा तो अभी उतना ज्यादा डार्क नहीं करो शेडिंग के टाइम कर लेंगे उसे डार्क यह अपना कर हुआ आइरिस यह रही अपनी अइरिस धर से कर होते हुए एक बार यह देख लो कि इस पॉइंट इस लाइन से किता लेफ्ट है यह वन सेंटीमीटर है तो अपनी आइरिस यहां पर आ जानी चाहिए तो यहां से ऐसे कर देख रही है अब अंदर प्यूपल की ब आया उपर वाला कर सिंपली इसका कॉपी है यहां से ऐसे आया और यहां के नीचे यह खलका साइक अपन जो कर बनाते हैं नीचे की तरफ यह वह आएगा और इस तरीके से अपनी जो आय है वो तैयार हो जाती है यह जो कर रहे ना नीचे बाले डिस्टिंग्विश रखना इसा नहीं कि एक दूसरे में आके मिल गए अपन को बाद में काम आएंगे इसे अच्छे से कर रखना है एक दम फ्लैट भी नहीं रखना हो अपन को यह थोड़े कर रहे ले ठीक है तो यह अपनी आई जो है वह अपनी बन जाती है आराम से यह एरिया को हलका हलका शेड कर यह वाला एरिया भी शेड़ेडी रहेगा और इस तरीके से अपनी पूरे जो फेस की जो आउटलाइंस है वह बन जाती है ठीक है इतना करके दिखा दो और आज के लिए इतना काफी है अपन नेक्स क्लास में शेडिंग स्टार्ट करेंगे ग्राफ एरेस कर लेना ठीक है